अस्सलाम वालेकुम dear students, welcome to our channel world of education. और आज हम World Of Education की इस वीडियो के अंदर CS101 का module number 41 to 50 clear करेंगे। मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियोस में बताया था कि हम इंशाअल्लाह ताला अब ना 10-10 मॉड्यूल जो है वो एक एक वीडियो में कवर करेंगे। इस तरह हमारा जो सिलेबस है वो मिड टर्म तक कवर हो जाएगा। तो अब मैं आपको बेसिक कॉन्सेप्ट देता जाऊँगा, आप बेसिक कॉन्सेप्ट में से इसको अंडरस्टैंड करते जाएंगे और अगर आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आएगी तो आप हमसे कमेंट्स में पूछ लीजिएगा, हम इंशाल्लाह आपके कमेंट्स का रिप्लाई करके आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर देंगे। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और बेल आइकन पर भी क्लिक करके ऑल पर प्रेस कर दें ताकि आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर वीडियोस देखते हैं तो काइंडली इन वीडियोस को शेयर भी कर दिया करें अपने दोस्तों के साथ, सोशल मीडिया जो ऐप्स हैं उनके ऊपर भी, ताकि हमें भी थोड़ा बहुत फ़ायदा हो सके। तो स्टार्ट करते हैं अपनी video. Role of controller. Controller का मकसद क्या होता है कंप्यूटर के अंदर? कंट्रोलर उस चीज़ को कहा जाता है, देखें जी, device is normally handled through an intermediary apparatus known as controller. यानी कि ऐसी डिवाइस या ऐसी कोई भी किसी भी तरह की जो चीज़ है वो ओवरऑल कंप्यूटर को कंट्रोल कर रही है तो उसे कंट्रोलर का नाम दे दिया जाता है। बेसिक डेफिनेशन है communication between a computer and other devices is normally handled through an intermediary apparatus known as controller. In a case of a personal computer, a controller may consist of a circuitry permanently mounted on the computer motherboard. जिस तरह से अगर आप देखे जाए तो एक CPU overall जितनी भी डिवाइस है कंप्यूटर की उसको कंट्रोल कर रहा होता है, तो CPU एक कंट्रोलर की एग्जांपल हो सकता है। आगे बात करते हैं पोर्ट क्या होती है। देखें जो आप USBs के अंदर, जो USB जहाँ पर आप पोर्ट करते हैं अपनी कंप्यूटर CPU के अंदर, तो वो चीज़ जो डिवाइस होती है जिससे आपकी USB attach हो रही होती है, वो जो जगह है वो पोर्ट कहलाती है। एज आ MCQs ये इंपॉर्टेंट है और एज आ शॉर्ट क्वेश्चन भी ये पिछली दफ़ा आया हुआ था, तो आपने अच्छी तरह से याद रखना है इस चीज़ को। यूनिवर्सल सीरियल या सीरियल बस क्या होता है? USB, ये भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। USB stand for universal serial bus. ये समटाइम फायर वाइल भी कराती है, by which a single controller is able to handle variety of devices. ये डिवाइस को कंट्रोल कर रही होती है, वैरायटी ऑफ डिवाइसेस इसके अंदर होती हैं। आप इसके अंदर अपने पर्सनल डेटा को स्टोर भी कर सकते हैं। नीचे भी इसने यही बताया हुआ है कि इसका इंटरफेस होता है, USB होती है। और इसके अलावा the list of devices on the market today that can communicate with the USB controller device like printer, scanners. यानी कि USB उस चीज़ का नाम है, उस पोर्ट का नाम है जिसके ज़रिए आप माउस लगाते हैं, प्रिंटर लगाते हैं बाय वायर, और आप जो है उसके बाद उसको काम में लाना शुरू कर देते हैं। ओके, आगे बस का कॉन्सेप्ट आ जाता है। बस भी बहुत इंपॉर्टेंट है। देखें जी, बस किसे कहा जाता है? बस कहा जाता है वायर्स को। यानी कि मेरा जो CPU है, मेरा CPU link है कंप्यूटर स्क्रीन के साथ। अब ये कंप्यूटर स्क्रीन और CPU के दरमियान क्या चीज़ इन दोनों को आपस में मिला रही है? ये वायर्स होती हैं जो कि एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ आपस में मिला देती हैं। तो these wires in actually called the bus in computer science. इस चीज़ को भी आप याद रखिएगा और ये ख़ुद से आगे देख लीजिएगा, पढ़ भी लीजिएगा। लोड की बात करते हैं। लोड और स्टोर क्या होता है?
An instruction similar to store instruction is executed by the CPU store of the bit pattern in controller. Likewise, I receive a bit pattern from a controller and instruction similar to a load instruction is used. Load का मतलब ये होता है या स्टोर का मतलब ये होता है कि आप किसी भी चीज़ को स्टोर कर रहे हैं। देखिए नाम से याद रखा करें, अगर आपको नाम याद है तो आप अपना कॉन्सेप्ट कंप्यूटर साइंस में क्लियर कर सकते हैं। और लोड का मतलब ये होता है कि एक चीज़ या एक कोई भी डेटा, कोई फाइल आपकी एक जगह से लोड होकर दूसरी जगह पर जा रही है तो ये लोडिंग आ जाती है। मॉड्यूल नंबर 42 की बात करें तो direct memory access and hard shaking का क्या मतलब होता है। डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस की बात करते हैं पहले। This ability of a controller to access main memory is known as direct access memory. यानी कि वो एबिलिटी जो कि कंट्रोल कर रही है, एक्सेस करवा रही है मेन मेमोरी के साथ। और मेन मेमोरी कौन सी होती है? Main memory is called RAM, RAM, RAM stand for random access memory. तो जब आप उसके साथ लिंक करते हैं तो आप जो है वो डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस के साथ लिंक करते हैं। And it is a significant asset to a computer performance, for instance to retrieve data from a sector of a disk. Okay, direct memory access जो होती है वो कहाँ पर यूज़ होती है? वो वहाँ पर यूज़ होती है कि जहाँ पर देखें अगर आपने डेटा को निकालना है। डेटा को निकालने से मुराद ये है कि अगर आपको DVD या CD का कॉन्सेप्ट क्लियर है, वो भी प्रीवियस मॉड्यूल में मैंने करवाया हुआ है, तो अगर आपने नहीं सुना तो आप पीछे जाके मेरे चैनल में जाके सुन सकते हैं प्रीवियस वीडियोज़ के अंदर, पिछली वीडियोज़ के अंदर। तो देखें जी, डायनामिक या डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस का मतलब ये होता है कि आपने एक स्पेसिफिक डेटा को रिट्राइव करवाना है, निकालना है किसी भी चीज़ से। जिस तरह आजकल USB होती है, USB में फॉर एग्जांपल अगर 3 से 4 वीडियोस पड़ी हैं तो आप 3 से 4 वीडियो में उन वीडियो में से सिर्फ एक वीडियो को कॉपी कर सकते हैं। यानी अब आप 3 से 4 वीडियोस में सारी इकट्ठी वीडियोस में से एक वीडियो को रिट्राइव कर रहे हैं, निकाल रहे हैं, तो ये आप डायरेक्ट मेमोरी एक्सेस का फिनोमिना को इस्तेमाल कर रहे हैं। होप सो आपको समझ आ चुकी होगी, नहीं आई तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ लेंगे, हम इंशाल्लाह आपको मज़ीद तफसील से बता देंगे। उसके अलावा वॉन न्यूमन बॉटलनेक क्या था जी? ये था in which a CPU fetches its instruction from memory over a central bus. अब वॉन न्यूमन था, थ्योरी उसने दी थी, उसके अंदर से CPU fetch करवा सकता है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा अगर इसको जूम इन करूँ तो देखें जी, in which a CPU fetch its instruction, instruction को आप फेच करवा सकते हैं, निकाल सकते हैं, तरतीब दे सकते हैं from memory over a central bus, जो आपकी सेंट्रल बस है उसके साथ। आगे बात करते हैं 43 मॉड्यूल की। तो यहाँ पे क्या है जी, communication media and communication rates, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से आपसे शॉर्ट क्वेश्चन वगैरह पूछे जा सकते हैं। Communication between devices is handle over two types of path. आपके कंप्यूटर के अंदर दो तरह की कम्युनिकेशन होती है, one is parallel communication and second one is serial communication. Parallel communication वो कम्युनिकेशन होती है जिसमें आप पैरेलल मूव कर रहे होते हैं। यहाँ पर आपका जो डेटा होता है वो गुड जो ट्रांसफ़र हो रही होती है गुड तरीके से हो रही होती है। जिस तरह नीचे यहाँ पर इसने लिखा हुआ है, several signals also transferred at the same time each on the separate line. हर जो डेटा लाइन होता है वो सेपरेट लाइन में हो रहा होता है। यहाँ इससे आपको ये भी पता लगता है कि हमारा जो डेटा है वो फ्लो हो रहा है, यहाँ पर हमारा डेटा रुक नहीं सकता या आपस में मिक्स होके तंग नहीं कर सकता।
डेटा ट्रांसफ़र इसमें गुड होता है, रिक्वायर्स कम्प्लेक्स आर्किटेक्चर। अब देखें, अगर आपको एक फंक्शनैलिटी किसी भी चीज़ की अच्छी चाहिए होती है तो उसके लिए आपको थोड़ा कॉम्प्लेक्स जो मशीन है वो चाहिए होती है, तो यहाँ पर आपको कॉम्प्लेक्स जो आर्किटेक्चर है वो चाहिए होता है। सीरियल कम्युनिकेशन में क्या होता है, सीरियल कम्युनिकेशन में आपका जो डेटा होता है वो एक पहले एक बिट जाएगी, फिर दूसरी बिट जाएगी, फिर तीसरी बिट जाएगी, फिर चौथी बिट जाएगी। इस तरह आपको मूवमेंट करते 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 बहुत ज़्यादा आपका टाइम जो रिक्वायर होता है वो हो जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पर डेटा जो होता है वो पैरेलल वे में मूव कर रहा होता है, यानी आराम आराम से स्लो स्लो और ईजी हो गए डेटा जो होता है वो मूव कर रहा होता है। तो यहाँ पर आपको ये एडवांटेजेस भी इसके बताए हैं और डिसएडवांटेजेस भी आपको बताए हैं कि डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पर डेटा स्लो मूव कर रहा होता है, पैरेलल मूव कर रहा होता है, सिंगल पाथ से मूव कर रहा होता है, टाइम ज़्यादा रिक्वायर होता है। ये तमाम तरह इसके डिसएडवांटेजेस हैं। और एडवांटेजेस की बात करें तो यहाँ पर अगर आपका कोई भी एरर है, यानी कि अगर आपको डेटा पता लग रहा है कि मेरा डेटा आराम आराम से जा रहा है, तो अब आपका डेटा जो एरर होता है उसके चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। केबल मॉडम्स की बात करें तो केबल मॉडम्स का क्या मतलब होता है, fibre optics and coaxial cables for higher definition TV and computer networks. यानी अगर आपकी केबल्स ना हो तो क्या आप कम्युनिकेट कर सकते हैं CPU की मदद से अपनी स्क्रीन के साथ, या अगर आप अपनी माउस की केबल को CPU के साथ अटैच ना करें तो क्या आप कम्युनिकेट कर सकते हैं माउस के साथ अपने CPU की कंप्यूटर स्क्रीन के साथ? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो cable is something very important in computer language and computer science. फिर उसके बाद बात करते हैं KBPS, ये भी इंपॉर्टेंट MCQs है, ये आपसे पूछा जाता है बार बार, MCQs में आता होता है। KBPS stand for kilo bits, PS stand for per second. फिर MB million bits यहाँ पे लिखा हुआ है, तो मिलियन बिट्स से मुराद ये भी हो सकता है कि मेगाबाइट, ठीक है, मेगाबाइट भी आ सकता है और मिलियन बिट भी आ सकता है। फिर GB का मतलब बिलियन बिट्स और इसे हम GB का मतलब हम कहते हैं गीगाबाइट, ये भी आपने याद रखना है। फिर 8 kbps यानी 8 किलो बाइट पर सेकंड किसके बराबर होती है, 1 KB पर सेकंड के, ये भी आपने याद रखना है। मॉड्यूल नंबर 44 की बात करते हैं, पाइप लाइनिंग। पाइप लाइनिंग का मतलब क्या होता है या पाइप लाइनिंग का मतलब क्या होता है, electric pulses travel through a wire no faster than the speed of light. ये भी इंपॉर्टेंट MCQs है, पिछली दफ़ा ये लाइन MC ये जो फाइनल टर्म है इसके अंदर आई हुई थी और क्विज़ के अंदर भी आई हुई थी। आपने याद रखना है कि जो कंप्यूटर का डेटा फ्लो हो रहा होता है, यानी कंप्यूटर जो होता है एक जगह से दूसरी जगह जो ट्रांसफ़र करता है डेटा को, उसकी स्पीड इतनी ज़्यादा होती है कि हम उसे देख नहीं सकते, लेकिन वो फिर भी स्पीड ऑफ लाइट से कम होती है, याद रखिएगा। Since light travel approximately 1 foot in a nano second, ये इसने एग्जांपल दी हुई है कि लाइट जो होती है वो एक अप्रोक्सीमेटली 1 फुट जो होती है एक नैनो सेकंड में कवर करती है, यानी 1 बिलियंस ऑफ सेकंड के अंदर वो कवर करती है, जबकि कंप्यूटर को it require at least 2 nano second for the CPU to fetch an instruction from a memory cell. Light को 1 जो नैनो सेकंड होता है रिक्वायर होता है 1 फुट चीज़ लाने के लिए, और जबकि कंप्यूटर को 2 नैनो सेकंड रिक्वायर होते हैं। ये याद रखना है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, 12 दफ़ा मैंने आपको ये बताया है, इंपॉर्टेंट है, इसको लाजमी तौर पर आपने अपने हैंडआउट्स के अंदर लिख लेना है।
उसके बाद पाइपलाइनिंग क्या होता है? An example of how computer throughput can be increase without requiring increase in execution speed involves pipelining. अगर आप अपनी कंप्यूटर की स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं तो आप पाइपलाइनिंग को यूज़ करते हैं, which is a technique, जो कि एक ऐसी टेक्निक है of allowing the step in machine cycle to overlap, जो कि आपकी मशीन साइकिल को क्या करती है, ओवरलैप कर देती है, फास्ट कर देती है। इन पर्टिकुलर, ख़ास तौर पर, while one instruction is being executed, जब आप जो है वो एग्जीक्यूट करवाते हैं एक इंस्ट्रक्शन को, the next instruction can be fetch, तो जो अगली इंस्ट्रक्शन है वो पहले से एग्जीक्यूशन के लिए तैयार हो जाती है। तो यहाँ पर आपका जो टाइम है वो काफ़ी बच जाता है। अब आगे देखें, यहाँ पर जंप भी लिखा हुआ है, जो लास्ट सेकंड लाइन है, of course when a jump instruction is reached, मैं थोड़ा सा यहाँ जूम कर दूँ ताकि आपको पता लग जाए। Okay, of course when a jump instruction is reach, जब आप जंप करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, any gain that would have been given obtained by prefetching is not realized because the instruction in the pipeline are not one needed after all। ठीक है, ये आप याद करने की ज़रूरत नहीं है आपको, इसको छोड़ दें, यहाँ से कुछ नहीं आता। जो पहली दो लाइनें ऊपर वाले मॉड्यूल की वो मैंने आपको बता दी हैं। आगे चलते हैं module number 45, history, operating system, very important topic यहाँ से आपका शुरू हो जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम असल में कहते किसको हैं? ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं कि जो आपकी विंडोज़ होती हैं वो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो हिस्ट्री आप खुद से पढ़ लीजिएगा, ये तमाम तर हिस्ट्री है। हम जो मेन टॉपिक है वो बात करते हैं क्यूरी क्या होती है, ये भी पिछली दफ़ा आया हुआ था और इसके बारे में भी आपको लाजमी तौर पर अच्छी तरह से अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है। तो क्यूरीज क्या होती हैं जी? In batch processing system the job designing in mass storage wait for execution in the job queue. A queue is a storage organization in which object in case of jobs are recorded in first in first out, FIFO। याद रखिएगा, FIFO stand for first in and first out। Pronounce इसे क्या जाता है FIFO, यानी F1 and FEO fashion के नाम से। ओके, क्यूरी होती क्या है अगर इसके बारे में बात की जाए तो क्यू जो जॉब क्यू होती है, क्यू कहते हैं हम लोग लाइन को, इसे समटाइम क्यूरी भी कहते हैं, लेकिन क्यूरी कहना इसको गलत होगा, तो आपने इसे जॉब क्यू कहना है। जॉब इसने वैसे आपको बता दिया, क्यू का मतलब होता है कि आप एक लाइन में जा रहे हैं। जिस तरह आप स्कूल सिस्टम में होते हैं तो स्कूल में असम्बलीज होती हैं मॉर्निंग टाइम पे, तो वहाँ पर एक क्यू बनाई हुई होती है बच्चों ने, तो वो एक क्यू का मतलब है एक लाइन बनाई होती है। तो इसी तरह से आपका जो सिस्टम है वो अपने डेटा को एग्जीक्यूट करवा रहा होता है एक लाइन की सूरत में। एक जो प्रोग्राम होता है, एक पहले वो एग्जीक्यूशन होता है, फिर उससे पीछे वाला, उससे पीछे वाला, एक क्यू बनाई होती है जहाँ पर डेटा एग्जीक्यूशन हो रहा होता है। इसके अलावा यहाँ से कुछ नहीं आ सकता बाकी आप, लेकिन आपने रीडिंग लाजमी करनी है, आपको रीडिंग आप करेंगे तो आपको पता लग जाएगा। ओके जी, उसके बाद जो है अब हम बढ़ते हैं इंटरैक्टिव प्रोसेसिंग क्या होता है।
To accommodate these needs, new operating system were developed that allowed a program being executed to carry on a dialogue with the user through remote terminal, a feature known as interactive processing. Interactive processing अगर मैं आपको ये फिगर से समझाऊँ तो देखें जी क्या होता है। यहाँ पर जब आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूशन हो रहा होता है तब प्रोसेस होता है, प्रोग्राम डेटा कर रहा होता है, डायरेक्शन कर रहा होता है और आपको रिजल्ट दे रहा होता है। यानी इसका मतलब ये है कि इंटरैक्टिव प्रोग्रामिंग वो प्रोग्रामिंग होती है जिसके लिए आप क्या करते हैं, आप जो प्रोसेस करते हैं अपने डेटा को और प्रोसेस करने के बाद आपको कुछ ना कुछ रिजल्ट मिल जाता है, तो वो प्रोसेस आपका इंटरैक्टिव प्रोग्राम होता है। जिस तरह अगर एक कैलकुलेटर की बात की जाए तो कैलकुलेटर में आप क्या करते हैं, कैलकुलेटर में आप जो है 2 + 2 लिखते हैं तो आपको रिजल्ट मिल जाता है 4। तो ये इंटरैक्टिव प्रोग्रामिंग जो प्रोसेस है उसकी एग्जांपल है। ठीक है जी। ओवरऑल जितने भी मॉड्यूल्स हैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं, आपने वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है ताकि आपको अच्छे तरीके से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। आपने आगे पीछे नहीं करना वरना आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा। Operating system basic concept 1, basically 3 operating system के बेसिक कॉन्सेप्ट है। अब हम 1 की बात करने लगे हैं। सबसे पहले तो कोऑर्डिनेशन विद यूज़र, यानी कि आप कोऑर्डिनेट कर सकें यूज़र के साथ, आप बातचीत कर सकें, तो आप ऐसा सिस्टम बनाएंगे। सबसे पहले successfully interactive processing is to respond the user with sufficiently fast time, यानी कि मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं आपको बिल्कुल एक क्लियर बात बता दूँ एक छोटे से टाइम के अंदर। तो ये जो कोऑर्डिनेशन है विद यूज़र उसका पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट है जी printing record of all VU students, इसने दूसरे इसने एग्जांपल दी हुई है अपने VU की यानी वर्चुअल यूनिवर्सिटी की। और तीसरा एग्जीक्यूशन करवाती है अपने टास्क को। ये देखिए यहाँ से टाइम शेयरिंग का मतलब क्या है, टाइम शेयरिंग इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ से पूछा जा सकता है। और ये शॉर्ट क्वेश्चन भी प्रीवियस दफ़ा एक जो स्टूडेंट है उसमें उसके क्विज़ में भी आया हुआ था और एज अ शॉर्ट क्वेश्चन भी मिड टर्म में पूछा गया था, तो ये लाजमी अच्छी तरह याद कर लेना आपने। टाइम शेयरिंग का मतलब ये होता है कि 3 से 4 टास्क ऐसे हैं जो कि यूज़र परफॉर्म कर रहा है और अब CPU का कर रहा है, CPU equal interval उनको टाइम शेयरिंग प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ से देखें, if a system is servicing only one user, real time processing were relatively easier to implement, however computer in 60 to 7 were expensive. जिस तरह ये है, अब देखें एक CPU है आपके पास और यहाँ पर 5 से 6 यूज़र्स हैं, तो अब 6 यूज़र क्या कर रहे हैं, एक ही CPU को यूज़ करें। ये आगे जाके आप नेटवर्किंग में पढ़ेंगे। अगर आप ICS के स्टूडेंट्स हैं तो आपको पता होता है कि नेटवर्किंग क्या होती है, और अगर आप FSc के स्टूडेंट्स हैं तो FSc के स्टूडेंट्स के लिए एक नया कॉन्सेप्ट है, तो आपने परेशान नहीं होना। आपने आगे जाके आप तफसील से नेक्स्ट जो लेक्चर्स हैं और नेक्स्ट जो आपके सेमेस्टर्स हैं उनके अंदर आप पढ़ेंगे, लेकिन अभी आपको सिर्फ एक कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है, हवाला दिया जा रहा है। अब आप 6 यूज़र्स हैं और 6 यूज़र क्या करें, सिर्फ एक CPU को यूज़ करें, तो यहाँ पर आपका जो सिस्टम है वो स्लो होने के चांसेस ज़्यादा हो सकते हैं। इस चीज़ को बस आपने याद रखना है। मल्टी प्रोग्रामिंग क्या होती है, one way of implementing time sharing, small time interval and each job is executed for such a small interval.
Early system were able to services 30 users simultaneously. Multi programming का मतलब ये होता है कि एक से ज़्यादा जो यूज़र्स हैं वो अब प्रोग्रामिंग को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, यानी कि अगर आप भी एक कंप्यूटर के साथ अटैच हैं, मैं भी एक कंप्यूटर के साथ अटैच हूँ। जिस तरह आप यूट्यूब के कंप्यूटर की एग्जांपल ले लें तो यूट्यूब जो सर्वर्स होते हैं उनके साथ लाखों करोड़ों क्लाइंट्स होते हैं वो अटैच होते हैं। जिस तरह अगर आप वीडियो देखते हैं ये वाली, इसी तरह से आपका दोस्त देख रहा है, उसका दोस्त देख रहा है, तो आप एक ही वीडियो को देख रहे हैं डिफरेंट यूज़र्स के साथ। तो ये मल्टी प्रोग्रामिंग है, यानी मल्टी लोग एक ही चीज़ को या एक ही सर्वर से किसी भी डेटा को रिट्राइव कर रहे हैं। मल्टीटास्किंग की बात करें तो मल्टीटास्किंग का मतलब होता है एक ही स्क्रीन पर एक से ज़्यादा ऑपरेशन को परफॉर्म करना। जिस तरह आजकल के एंड्रॉयड 10 के अंदर ये चीज़ देखी जाती है, आप व्हाट्सएप को भी at a same time use कर सकते हैं और आप यूट्यूब को भी एट अ सेम टाइम जो है वो यूज़ कर सकते हैं। आपकी जो वीडियो जो स्क्रीन होती है वो हाफ हाफ हो जाती है, यानी हाफ व्हाट्सएप ओपन होती है और हाफ यूट्यूब ओपन हो जाती है। उसके बाद देखें जी बेसिक कॉन्सेप्ट 2 क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम का। With the development of multi user. अब देखें जो मल्टी यूज़र है, जो मल्टी टास्किंग है, ये आपको कौन प्रोवाइड कर रहा है? ये आपको आपका ऑपरेटिंग सिस्टम ही प्रोवाइड कर रहा है। अब ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर क्या है, अब ऑपरेटिंग सिस्टम को जब पता लगा है कि जनाब अब हमने ये चीज़ को देखना है, ऑपरेटिंग सिस्टम को परफॉर्म करना है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम परफॉर्म करने के लिए आपको मल्टी यूज़र की ज़रूरत है। अब मल्टी यूज़र में अब जिस तरह आपका कॉन्सेप्ट बढ़ता जाएगा उसी तरह से आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम और जो ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन है वो भी अपडेट होता जाएगा, यानी जितनी ज़्यादा आपकी चीज़ें आपको चाहिए उतना आपको अपडेट वर्जन करना पड़ेगा। तो उसके लिए आप बेसिक कॉन्सेप्ट 2 पढ़ेंगे। With the development of multi user time sharing operating system, a typical computer installation were configured या configured as a large central computer connected to the numerous work stations. From these workstations, user could communicate directly with the computer from outside the computer room. अब इसके अंदर क्या होता है, अब यूज़र जो होता है वो डायरेक्टली आउटसाइड जो वर्क होता है उससे कनेक्ट होता है और उससे कम्युनिकेट कर रहा होता है। The existence of a computer operator has essentially disappeared. ये ठीक है, ये सिर्फ आपने हिस्ट्री है इसको पढ़ लेना है। यहाँ से जो लोड बैलेंसिंग है, यहाँ से आपका मेन टॉपिक शुरू हो रहा है। लोड बैलेंसिंग का मतलब क्या होता है, dynamically allocating task to the various processors so that all processors are used efficiently as well as scaling breaking task into a number of sub task. सबसे पहले अब टास्क क्या होता है, मैंने आपको एक टास्क दिया कि आपने लेक्चर नंबर 40 यानी मॉड्यूल 40 to 50 आपने क्लियर करनी है। अब 40 to 50 आप क्लियर करेंगे, ये आपका एक टास्क है। अब आप अगर आप दो फ्रेंड्स हैं और दो फ्रेंड्स क्या करेंगे, अब इसे सब टास्क में जो है वो डिवाइड कर लेंगे। सब टास्क का मतलब ये होता है कि 5 लेक्चर्स जो एक लड़का यानी एक फ्रेंड आपका वो कर ले और 5 लेक्चर जो दूसरा फ्रेंड है वो कर ले। इस तरह आपने टास्क को सब टास्क में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। इसी तरह से कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर होता है। कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर जो टास्क होते हैं उनको सब टास्क के अंदर डिवाइड कर दिया जाता है। इससे जो काम होता है वो ईजी हो जाता है और काम जल्दी होता है। फिर उसके बाद एम्बेडेड सिस्टम क्या होता है। Embedded operating system are often expected to conserve battery saver, यानी कि ये वो सिस्टम होता है जिससे आप अपनी सिस्टम की बैटरीज को सेव कर सकते हैं और अपनी वर्क की एलिजिबिलिटी को बढ़ा सकते हैं।
आगे बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर क्वालिफिकेशन की। सॉफ्टवेयर क्लासिफिकेशन है, सॉरी सॉफ्टवेयर क्लासिफिकेशन ये एज आ लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, तो इसको भी आपने अच्छे तरीके से याद कर लेना है। Operating system software classification, there are basically two types of software. First is application software and second one is system software. Application software वो सॉफ्टवेयर होता है जो कि कंसिस्ट होता है of the program for performing task particular to the machine utilization. यानी कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आपको सिर्फ एक पर्टिकुलर टास्क दिया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर एक वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर है तो वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होगा, या एक जो जिस तरह VULMS है, अब इसके अंदर सिर्फ आप एजुकेशन से रेलिवेंट डेटा इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये भी एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। इस तरह व्हाट्सएप है, फेसबुक है, यूट्यूब है, ये तमाम तर चीज़ें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आ जाती हैं, सोशल नेटवर्किंग में आ जाती हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम दूसरा जो दूसरी टाइप है that is system software. System software वो सॉफ्टवेयर होता है जो कि इन तमाम तर चीज़ों को रन करवाता है। जिस तरह से अब आपको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को यूज़ करने के लिए एक सिस्टम सॉफ्टवेयर चाहिए। System software is actually called the operating system. आप कह सकते हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। नाम से पता लग रहा है कि जो जितना भी जो सॉफ्ट सिस्टम है उसे कंट्रोल करेगा जो सॉफ्टवेयर, वो सिस्टम सॉफ्टवेयर होगा। जो आपका कंप्यूटर है वो एक सिस्टम है और इस सिस्टम को रन करवाने के लिए, इस सिस्टम को यूज़ करने के लिए आपको एक ऐसा सॉफ्टवेयर चाहिए जिससे आप इसे यूज़ कर सकें, तो वो उसका नाम है सिस्टम सॉफ्टवेयर। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर को हम ऑपरेटिंग सिस्टम भी कहते हैं। फिर यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की बात करते हैं। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर वो सॉफ्टवेयर होते हैं जिसके ज़रिए भी आप एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म कर सकते हैं। यानी कि one is the operating system itself and other consist of the software unit collectively known as utility software. यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम एक खुद का ऑपरेटिंग सिस्टम और other consist of the software unit collective अगर हो जाए, यानी एक ऑपरेटिंग सिस्टम और दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम अगर कलेक्टिवली काम करेंगे तो वो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंदर लाई करेगा। नीचे इसने एग्जाम्पल दी हुई है, वो आप खुद से पढ़ लीजिएगा। ये डायग्राम है, इससे भी आपको अच्छी तरह अंदाज़ा हो जाएगा। सबसे पहले आपका सॉफ्टवेयर है, सॉफ्टवेयर को दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और सिस्टम सॉफ्टवेयर। फिर सिस्टम सॉफ्टवेयर को दो हिस्सों में डिवाइड किया, जो है वो डिवाइड किया गया, एक यूटिलिटी है और एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। और आगे ऑपरेटिंग सिस्टम को भी दो हिस्सों में डिवाइड किया गया, that is user interface और कर्नल। आगे बात करते हैं मॉड्यूल नंबर 49 की। ऑपरेटिंग सिस्टम का कंपोनेंट 1 है ये, इसके भी तीन कंपोनेंट्स हैं। सबसे पहले कंपोनेंट में आप क्या बात करेंगे, ये यूज़र इंटरफेस क्या होता है। देखें जिस तरह जो विंडोज़ हैं, आप अपने लैपटॉप को या अपनी कंप्यूटर को ऑन करते हैं तो आपके सामने एक स्क्रीन ओपन होती है। विंडोज़ 7 है तो 4 बॉक्सेस बने आ रहे होते हैं, वो आपका यूज़र इंटरफेस होता है। अगर आपका पासवर्ड आप एंटर करते हैं तो आपसे पासवर्ड मांगता है, तो ये भी आपका यूज़र इंटरफेस है। फिर जब आप मेन स्क्रीन पर जाते हैं जहाँ पे आपकी ऐप्स पड़ी होती हैं, my computer, recycle बीन, और आपने जो दूसरे सॉफ्टवेयर किए होते हैं और जो बाय डिफ़ॉल्ट सॉफ्टवेयर होते हैं, वो आपका एक इंटरफेस होता है। अब आपको पता लग रहा होता है कि हम my computer में जाएंगे तो हमारी सारी एप्लीकेशन ऑन हो जाएंगी, तो ये यूज़र इंटरफेस होता है, याद रखना है आपने। शेल्स की बात करें तो the portion of the operating system that handle this communication is often called user interface, और the portion of an operating sorry यहाँ से older user interface called shells, यानी कि अब जो फर्स्ट कंप्यूटर आया था that is 1970 I think में आया था, 1970 1960s के अंदर जब ये ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाया गया था। तो अब जो पुराने ऑपरेटिंग सिस्टम है उसे हम शेल्स कहते हैं। ये क्या करते हैं, communicated with user through textual messages using a keyboard. अब ये कम्युनिकेट कर सकते हैं कीबोर्ड को इस्तेमाल करते हुए। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस को मैंने आपको बता दिया। यूज़र इंटरफेस का मतलब ये है कि जो आप इंटरेक्ट कर रहे हैं। ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का मतलब ये है कि आप ग्राफ्स के थ्रू कॉन्टैक्ट कर रहे हैं। ग्राफ्स का मतलब कि my computer है तो my computer is actually a graph, जिसके ज़रिए आप क्या करते हैं, जो कम्युनिकेट है वो अपने कंप्यूटर के साथ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने जो रिसाइकल बीन है, रिसाइकल बीन इटसेल्फ एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है। तो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का मतलब ये है, जिसे हम GUI भी कहते हैं, कि आपका जो ओवरऑल कंप्यूटर का ऑपरेटिंग सिस्टम है वो तमाम तर जो ग्राफ्स हैं उसके ऊपर डिवाइड या उसके ऊपर कंसिस्ट होना चाहिए। उसके आगे MS DOS operating system है, कुछ उसने ऑपरेटिंग सिस्टम की एग्जांपल दी हुई है। ये भी आपको शॉर्ट क्वेश्चन आता है कि write the two names of operating system, 2 number का, तो आप एक विंडोज़ का नाम लिख सकते हैं। इसके अलावा एक यहाँ पर यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि इस यहाँ पर बताया हुआ है, मैंने आपको टच करके बता दिया है। इसके अलावा एक डोज ऑपरेटिंग सिस्टम है, MS DOS operating system है, एप्पल का अपना OS X operating system है। तो ये वो वाले ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि आपसे पूछे जा सकते हैं, इसको आपने अच्छी तरह याद रखना है। आगे चलते हैं, विंडोज़ मैनेजर क्या होते हैं। विंडो मैनेजर एक प्री अप्लाइड जो होती है या प्री जो इंस्टॉल होती है एप्लीकेशन होती है, जिसके ज़रिए आपको पता होता है कि आप अपने कंप्यूटर की रैम को चेक कर सकते हैं, अपना जो विंडो का जो वर्जन है उसको चेक कर सकते हैं, रोम को चेक कर सकते हैं, हार्ड डिस्क चेक कर सकते हैं, कौन कौन से ड्राइवर इसके अंदर इंस्टॉल्स हैं, इसके अलावा आप वो चेक कर सकते हैं। तो ये तमाम तर इन्फॉर्मेशन आपकी विंडोज़ मैनेजर में पड़ी होती है, जिसके ज़रिए आप अलाउकेट करते हैं block of space on the screen called Windows. तो ये विंडो मैनेजर का काम होता है। इसको भी अगर GUI में कन्वर्ट कर दिया गया, यानी अब आपको एक पूरा ग्राफ मिल रहा है ना, जिसके ज़रिए आप जो विंडो जो मैनेजर है उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। ये कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसने यूज़र इंटरफेस आपको बता दिया कि यहाँ पर यूज़र्स होते हैं, यानी एक से ज़्यादा यूज़र इसको जो कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट अपने जो टॉपिक है उसकी तरफ चलते हैं जी। ऑपरेटिंग सिस्टम का कंपोनेंट 2 क्या है, इसके अलावा इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अब कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम की वही बात कर रहा है। अभी आपको ऊपर ऑपरेटिंग सिस्टम की मैंने आपको फिगर दिखाई है, तस्वीर दिखाई है, पिक्चर में आपको नज़र आ रहा है कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है अगर एक से ज़्यादा यूज़र उसको इस्तेमाल कर सकते हैं तो उसके लिए बेहतरीन ऑप्शन आपके पास कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसकी एग्जांपल देख लें, डेफिनेशन देख लें। In contrast to an operating system user interface, the internal part of an operating system is called kernel. जो इंटरनल पार्ट होता है ऑपरेटिंग सिस्टम का वो कर्नल कहला रहा होता है। मतलब क्या है इसका कि यानी एट अ टाइम आप 2 से 3 एप्लीकेशन को इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी आप एट अ टाइम जो है अपने कंप्यूटर पर गेम खेल सकते हैं, यूट्यूब इस्तेमाल कर सकते हैं, गूगल इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये तमाम तर चीज़ें अंदर हो रही होती हैं कंप्यूटर के। तो अब ये अंदर किस तरह परफॉर्म होती हैं, वो जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो परफॉर्म कर रहा होता है। तो इस जो ऑपरेटिंग सिस्टम के परफॉर्म करने के इस सिनेरियो को हम जो है वो कर्नल का नाम दे देते हैं। फाइल मैनेजर की बात कर रहा है। फाइल मैनेजर का काम क्या होता है, whose job is to function required by the computer installation Sorry, whose job is to coordinate the use of the machine mass storage facilities. File manager का काम ये होता है कि वो machine mass storage facilities provide कर रहा होता है, यानी जितनी जगह आपके पास मौजूद है उसी हिसाब से आपके प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करवा रहा होता है, आपके प्रोग्राम को रन करवा रहा होता है। डिक्शनरी और फोल्डर की बात करें तो अगर आपने ऑपरेटिंग सिस्टम को इस्तेमाल किया, आजकल ऐसा कोई बंदा भी नहीं होगा जिसे कंप्यूटर ना यूज़ करना आता हो। तो आप जब लेफ़्ट क्लिक करते हैं तो आपको एक ऑप्शन आता है न्यू का। जब आप न्यू पे ओपन करते हैं तो वहाँ पर आपको ऑप्शन आ रहा होता है फोल्डर का। तो आप वहाँ जाके एक फोल्डर को बना लेते हैं। तो ये वही बात है, यहाँ उसने डेफिनेशन दे दिया है कि मशीन यूज़र के अंदर more file manager allows file to be group in a bundle, यानी कि अगर आपके पास एक से ज़्यादा फाइल मौजूद हैं तो आप उन फाइल्स को मुत्तहिद करने के लिए एक ऐसा सॉफ्टवेयर या एक ऐसा फोल्डर बनाते हैं जिसके ज़रिए एक ऐसी फ़ाइल बना देते हैं जिस फाइल में आप तमाम तर फाइल को मुत्तहिद कर सकते हैं, and that file name is called folder and dictionary. इस चीज़ को भी आप याद रखना है आपने। उसके अलावा यहाँ देखें, a chain of directories within directories is called a directory path. एक जो डायरेक्टरी होती है उसके अंदर का जो पाथ होता है, उस जो चेन्स होती हैं वो डायरेक्टरी पाथ कहलाती हैं। फिर उसके बाद इसने नीचे एग्जांपल दी हुई है, एग्जांपल आप खुद से रीड कर लीजिएगा, इजी है। अगर आपको समझ नहीं आएगा तो हमसे कमेंट्स में पूछ लीजिएगा। डिवाइस ड्राइवर क्या होते हैं? डिवाइस ड्राइवर का मतलब ये होता है कि जो जो डिवाइस आपने अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करनी है उसका ड्राइवर भी आपको चाहिए होता है। तो another component of the kernel system, अब ये भी कंट्रोल कर रहा होता है, वो जो कर्नल सिस्टम है वही इस चीज़ को कंट्रोल कर रहा होता है। कलेक्शन ऑफ डिवाइस ड्राइवर्स, यानी कि अगर आप कीबोर्ड आप कर रहे हैं तो कीबोर्ड का जो डिवाइस ड्राइवर है वो अलग होता है, माउस का अलग होता है, प्रिंटर्स का अलग होता है, फैक्स मशीन्स का अलग होता है, स्कैनर्स का अलग होता है। तो ये तमाम तर डिवाइस ड्राइवर्स आपको चाहिए होते हैं। ये भी जो कर्नल ऑपरेटिंग सिस्टम है वो परफॉर्म कर रहा होता है। एक अनदर यूनिट इसने दे दिया memory. Memory manager is something very important in computer science. तो still another component of an operating system kernel is the memory manager. Memory manager का काम ये होता है कि आप जो डेटा स्टोर कर रहे होते हैं तो आपका जो डेटा स्टोर हो रहा होता है उसके लिए आपको मेमोरी चाहिए होती है। तो मेमोरी कितनी चाहिए, रैम के अंदर मेमोरी कितनी चाहिए एक प्रोग्राम को, वो सारी चीज़ें जो मैनेज कर रहा होता है वो मेमोरी मैनेजर ही मैनेज कर रहा होता है। इसकी जो ड्यूटीज़ होती हैं, such duties are minimal in an environmental in which a computer is asked to perform only one task at a time, यानी कि ये एक सिर्फ एक टास्क होता है वो एट अ टाइम परफॉर्म कर सकता है। उसके आगे देखें जी, मेमोरी की बता रहा है कि आपके पास अब 4 GB RAM आ सकती है, 8 GB आ सकती है, 12 GB आ सकती है। चूँकि आपका कोर्स थोड़ा सा पुराना है तो इसने आपको यहाँ पर नहीं बताया। Dear Students, यहाँ तक आपका जो मॉड्यूल नंबर 50 है, 40 से लेकर 50 तक आपके क्लियर हो गए हैं। मैंने कोशिश की है कि आपको यहाँ पर थोड़ा कम ड्यूरेशन में बेहतरीन से बेहतरीन चीज़ समझाई जा सके। अगर आपको कोई भी चीज़ समझ नहीं आई तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ऑलमोस्ट आपके जो 40 से 50 तक मॉड्यूल हैं ये इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं, आपको आने चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास जो मेमोरी सेल्स है क्या होती हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्क क्या होता है। तो यहाँ से आपका पेपर आ सकता है, आपको इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। कोई चीज़ समझ नहीं आई तो हमसे कमेंट्स में पूछ लेना है, हम इंशाल्लाह आपके कमेंट्स का रिप्लाई करके आपको एज सुन एज पॉसिबल आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कर देंगे। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
अगर आप किसी भी ग्रुप में ज्वाइन है तो काइंडली इस वीडियो को ग्रुप्स में भी शेयर कर दें, सोशल मीडिया के अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। वीडियो अच्छी लगने पर इसको लाइक भी करें और कमेंट भी करें। Thank you so much dear students. अल्लाह हाफिज़।